अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, I hope आप सब खैरियत से होंगे। तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में आपके साथ मैं कोई भी ऐसी स्ट्रैटेजी नहीं शेयर करने वाला जिसमें आपको बोलूँ मैं आपको इसमें बताऊंगा किसी इंडिकेटर्स के बारे में या फ्यूचर ट्रेड के बारे में, लेकिन ये वीडियो आपके लिए फिर भी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इंपॉर्टेंट क्यों होने वाली है? Because इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ ट्रेडिंग रॉन्ग कंसेप्ट कि जो न्यूबीज होते हैं वो क्या कंसेप्ट लेकर आते हैं क्रिप्टो मार्केट में, उनके क्या थिंक होती है, उनके क्या गोल होते हैं, वो किन गोल्स को मतलब अपने ज़हन में रखकर क्रिप्टो मार्केट में इंटर होते हैं और क्यों वहां पर नब्बे परसेंट तक के जो ट्रेडर्स होते हैं न्यूबीज वो फेल होते हैं। हम इस फेल रेशो को किस तरह से कम कर सकते हैं और अपने ट्रेड्स पर हम अपना जो विनिंग के चांसेस है उसको इंक्रीज कर सकते हैं, इस पर आज हम एक तफसील से आज हम डिस्कस करेंगे। तो आपने इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। अगर आप खुद से कंसर्न है, आपको अपनी मनी से कुछ आप उससे इंक्रीज करना चाहते हैं, आप क्रिप्टो मार्केट से कुछ गेन करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है। तो आपके साथ मैं आज कुछ कंसेप्ट, कुछ पॉइंट शेयर करने वाला हूं जो न्यूबीज के जहन में होते हैं कि क्रिप्टो मार्केट सच में यार कोई ऐसी मार्केट है जहां पर अगर आज मैं सौ डॉलर लगाऊंगा तो ये कल या एक ही रात में दस हज़ार या बीस हज़ार डॉलर्स में कन्वर्ट हो जाएगा और मुझे कुछ करना भी नहीं पड़ेगा। अगर आपको पता हो तो एक डॉक्टर बनने के लिए, अगर आपको पता हो तो एक डॉक्टर्स बनने के लिए जो हमें यहाँ पर मेहनत चाहिए होती है वो पाँच से चार पाँच से छः साल हमें यहाँ पर स्टडी करनी पड़ती है और ऊपर से दो से तीन साल हमें एक एक्सपीरियंस चाहिए होता है एक डॉक्टर्स बनने के लिए। उसके बाद क्या होता है, फिर भी आप अगर देखें तो डॉक्टर जो न्यू डॉक्टर्स होते हैं वो मैक्सिमम भी अगर अर्निंग कर रहे होंगे पहले एक दो मंथ में तो उनकी जो अर्निंग स्टार्ट होती है वो एक लाख, दो लाख या तीन लाख मैक्सिमम होती है। उसके बाद जैसे जैसे उनमें एक्सपीरियंस आता जाता है उनकी अर्निंग भी इंक्रीज होती जाती है। लेकिन आप इसमें देखें तो डॉक्टर बनने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत रिक्वायर्ड होती है। लगभग कोई दस से बारह साल आपको मेहनत करनी पड़ती है, पढ़ना पड़ता है, उसके साथ एक्सपीरियंस गेन करना पड़ता है, तब जाकर आप एक डॉक्टर बनते हैं। और डॉक्टर्स की जो बेसिक सैलरी होती है, स्टार्टिंग सैलरी होती है, अगर गवर्नमेंट भी उसको जॉब दे तो जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो एक लाख या दो लाख मैक्सिमम होती है स्टार्टिंग में। उसके बाद इंक्रीज होती जाती है जब भी वो अपना प्राइवेट क्लिनिक ओपन करें या वो उनका बाद का जो सीन होता है। इसी तरह अगर आप एक पायलट की बात करें, एक लॉयर की बात करें, एक इंजीनियर की बात करें, इन सबको एक मेहनत रिक्वायर्ड होती है। ये एक वर्क करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, इनको चार से पाँच साल स्टडी करना पड़ता है, उसके बाद ही ये जाकर एक डॉक्टर्स या इंजीनियर या पायलट बनते हैं। और उसके बाद इनकी जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो एक लाख दो लाख मैक्सिमम इतनी होती है। और आप फिर किस तरह से कह रहे हैं कि आपने एक ही रात में क्रिप्टो में आना है, पैसा लगाना है और एक ही रात में आपने अमीर हो जाना है। ये सोच जो है न्यूबीज की होती है। जिन लोगों ने अपना जो मतलब क्रिप्टो के बारे में सुना है, वो जो इन्होंने सुन रखा होता है वो बेसिकली इन्होंने इंस्टा पर या कहीं ट्विटर्स पर इस तरह की इनको पिक्स मिलती हैं जहाँ पर कोई बीच पर बैठकर ट्रेड कर रहा है, तो कोई कहीं अपनी गाड़ी में ट्रेड कर रहा है, तो कोई मतलब किसी तरह ट्रेड कर रहा है। तो इनसे इंस्पायर होकर इनको लगता है कि वाकई क्रिप्टो में बहुत पैसा है कि एक बंदा बीच पर बैठकर ट्रेड कर रहा है, इतनी इजी ट्रेड है, वो मतलब वहां पर बैठा वो कह रहा है कि मैं मिलियंस ऑफ डॉलर्स एक ही ट्रेड में बना लेता हूँ। तो ये कहता है कि यार चलो मैं भी बना लेता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर वो एक बंदा let's suppose बना भी रहा है मिलियंस ऑफ डॉलर, तो आपको पहले थिंक करना चाहिए कि एक बंदा मिलियंस ऑफ डॉलर्स बना रहा है तो उसके लिए उसके पास पोर्टफोलियो कितना होगा। अगर वो एक मिलियंस ऑफ डॉलर्स अर्न कर रहा है तो साफ जाहिर सी बात है उसके पास मिलियंस ऑफ डॉलर्स अपना पोर्टफोलियो भी होगा। अगर आप चाहते हैं कि एक सौ डॉलर से आप मिलियंस डॉलर्स या एक थाउजेंड डॉलर्स एक रात में बना लें तो ये इम्पॉसिबल है। ये बस आपके ख्याली पुलाव हैं कि जो कभी फील नहीं होंगे। आपको इसके लिए प्रॉपर वे चूज करना पड़ेगा। वहां पर आप एक रात में अमीर नहीं हो सकते। आप चाहे यहाँ पर गूगल सर्च करेंगे, गूगल सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको इसमें जवाब देगा, मैंने पहले सर्च कर रखा है आपके लिए how to become rich overnight, ठीक है। तो यहाँ पर भी इन्होंने लिखा है कि एक ही वे है आपका बिकम रिच कर बनने का, कि आप एक ही रात में रिच हो सकते हैं। उसके लिए ये है कि आपको कोई लॉटरी निकला है, ठीक है, कोई लॉटरी निकल आती है मिलियंस ऑफ डॉलर्स की तो आप एक रात में अमीर हो सकते हैं। इसके अलावा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप यहाँ पर एलन मास्क की बात करें तो एलन मास्क की यहाँ पर एक लिस्ट है जो ये इतनी बार फेल हुआ है। इसमें इसका पेपाल हो गया, टेस्ला हो गया, स्पेस एक्स हो गया, जितनी भी कंपनीज की थी ये सब एक बार फेल हो गई थी। इसके बाद इसने बहुत सारे साल वहां पर मेहनत की। ये मतलब ये इसका मतलब ट्वीट भी था कि ये दो से तीन घंटे सोता था अपने उस दौर में, और वहां पर इसने मेहनत की। और आज आप अगर देखें तो Elon Musk the world number one richest man, ठीक है। तो इसके लिए मेहनत चाहिए होती है, ये नहीं कि आप एक ही रात में आए हैं और आप कह रहे हैं कि मैंने एक ही रात में क्रिप्टो से मिलियंस ऑफ डॉलर्स अर्न करना है। ये है न्यू बीज का माइंडसेट। लेकिन जैसे जैसे वो टाइम स्पेंड करेंगे मार्केट में, एक मंथ, दो month, six month, one year, तब जाकर उनको रियलाइज हो जाएगा कि मेरा जो कंसेप्ट था वो रॉन्ग था, अब मुझे एक राइट पाथ चूज करना चाहिए, मुझे कोई मेंटोर ढूंढना चाहिए जो मुझे गाइड करे, जो मुझे बताए कि जो मैंने एक साल ट्रेड किया है वो रॉन्ग था, अब मुझे एक अच्छे वे में वो मुझे बताए कि मैंने किस तरह से ट्रेड करना है, किस तरह से मैंने अपना लॉस रिकवर करना है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर बात करें, मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि न्यू ट्रेडर क्यों फेल होते हैं। जो हमारा बेसिक टॉपिक है इस ट्रेड का वो आप यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि लोग न्यू जो ट्रेडर्स होते हैं वो फेल क्यों होते हैं। अगर आपको यहाँ पर स्टॉक या क्रिप्टो मार्केट का एक रूल है, नाइन्टी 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 रूल है इसका मतलब यह है कि ninety percent of the traders lose ninety percent of their capitals within the first ninety days of account opening। कि नब्बे परसेंट जो मेजोरिटी होती है न्यूबीज ट्रेडर्स की, वो अपना नब्बे परसेंट जो होता है पोर्टफोलियो वो पहले नब्बे डेज में ही लॉस कर देता है। लेकिन अगर आज की बात करें, जो मेरा यहाँ पर एक्सपीरियंस है या मैंने जो आज तक यहाँ पर देखा है लोगों में, जो न्यू लोग आ रहे हैं तो उनमें जो मैंने नोट किया है, तो आप अगर मुझसे पूछेंगे तो मैं तो आपको यही बोलूँगा कि ninety percent of the traders वो अपनी जो नब्बे परसेंट अपना पोर्टफोलियो है वो पहले दस से पंद्रह दिनों में आजकल वो अपना फिनिश कर रहे हैं। जो आज के मैंने लोगों को देखा है, आजकल लोगों को स्पॉट रेट का नहीं पता, उनको टेक्निकल एनालाइज का नहीं पता, उनको फंडामेंटल्स का नहीं पता, उनको रिस्क मैनेजमेंट का नहीं पता, और वो आते ही उन्होंने फ्यूचर ट्रेड में thirty x fifty x leverage के साथ वो ट्रेड करना स्टार्ट कर देते हैं और उसमें अपना नाइन्टी परसेंट या हंड्रेड परसेंट पोर्टफोलियो यूज कर देते हैं। और क्या होता है उससे उससे दस से पंद्रह मिनट में उनका अकाउंट वॉश हो जाता है। तब वो मार्केट को गाली दे रहे होते हैं, कभी वो जिसको फॉलो कर रहे होते हैं, जिन जिसके ग्रुप से उन्होंने फ्री में सिग्नल पिक किया है उसको गाली दे रहे होते हैं। तो इस तरह वो खुद पर ब्लेम नहीं करते। ठीक है, आपको खुद की गलतियों से सीखना चाहिए कि यार मैंने ये गलती की है, नेक्स्ट जो मैं ट्रेड करूंगा उसमें ये गलती मैं रिपीट नहीं करूंगा। लेकिन आप अगर बैठे हैं कि नहीं ये ट्रेड जो मुझे उस बंदे ने दी है ये उसकी गलती है, मैं अब अगेन इसको रिपीट करूंगा, ये तो ये आपकी थिंकिंग गलत है। आपको खुद को ये चेंज करना पड़ेगा, तब ही जाकर आप यहाँ पर कुछ अर्न कर सकते हैं, कुछ प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। यहाँ पर कुछ पॉइंट है जो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ कि why mostly traders fail in trading. ठीक है, क्यों फेल हो जाते हैं ट्रेडिंग में। ठीक है, सिक्स कॉमन रीजन मैंने यहाँ पर आपके साथ रखे हैं जो मोस्टली यहाँ पर जो न्यूबीज हैं वो फॉलो नहीं करते और वो अपने ट्रेड्स को यहाँ पर लॉस में उनको मतलब लॉस बर्दाश्त करना पड़ता है। सिक्स यहाँ पर कॉमन रीजन मैंने लिखे हैं। जो फर्स्ट रीजन है वो ये है कि न्यूबीज जो होते हैं वो कभी स्टॉप लॉस यूज नहीं करते। सबसे बड़ी प्रॉब्लम उनकी ये होती है कि वो स्टॉप लॉस यूज नहीं करते। मतलब अगर उन्होंने एक ट्रेड लिया है तो वहां पर उन्होंने स्टॉप लॉस नहीं यूज किया। अगर स्टॉप लॉस let's suppose उन्होंने रख भी दिया है, let's suppose उन्होंने स्टॉप लॉस रख भी दिया है, तो क्या होगा जब अगर उन्होंने स्टॉप लॉस रख दिया है, अब प्राइस let's suppose उन्होंने, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा ड्रा करके दिखाता हूँ, यहाँ पर उन्होंने ट्रेड लिया है, इस जगह पर उनका स्टॉप लॉस है। अब प्राइस यहाँ पर ऊपर गई, इन्होंने ग्रीड में आकर यहाँ पर सेल नहीं किया, अब प्राइस वहां से डाउन आना स्टार्ट हुई, उसने अपना इनका जो एंट्री पॉइंट था उसको यहाँ पर ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद रिटेस्ट, तब अगेन इनका जो स्टॉप लॉस था इसके करीब प्राइस आ गई। जब ऐसे यहाँ पर अभी प्राइस ने इनके स्टॉप लॉस को टच नहीं किया था तो इन्होंने क्या किया, न्यू जो ट्रेडर्स होंगे वो क्या करेंगे, अपना स्टॉप लॉस वहां से रिमूव कर देंगे। स्टॉप लॉस रिमूव किया, अब क्या होगा, अब प्राइस ने इसके स्टॉप लॉस वाली जो जो यहाँ पर लाइन थी उसको टच किया और वहां से अगेन एक अच्छा खासा डंप लिया। अब डंप लेने से क्या होगा, डंप लेने से अब ये होगा कि Let's suppose यहाँ पर जो इनका स्टॉप लॉस था, यहाँ पर इनको हो रहा था टू परसेंट लॉस, अब इन्होंने स्टॉप लॉस रिमूव कर दिया। अब जो यहाँ पर इसको लॉस हो रहा है वो एट परसेंट लॉस हो रहा है, मतलब पहले स्टॉप लॉस से थ्री एक्स ज्यादा इनको लॉस हो रहा है। अब क्या होगा, अब ये यहाँ पर एट परसेंट लॉस पर इस ट्रेड को क्लोज कर देगा। मतलब वहां पर पहले टू परसेंट पर उसने नहीं ट्रेड क्लोज किया, क्यों नहीं किया कि मे बी यार मैं अगर यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ तो प्राइस मे बी ऊपर चली जाए, लेकिन प्राइस ने वहां से डंप लिया और एट परसेंट यहाँ पर आकर इसने अपना एट परसेंट माइनस में ट्रेड को क्लोज कर दिया। ठीक है, इस तरह से न्यूबीज करते हैं। लेकिन आपको अगर मैं सजेस्ट करूंगा तो आपने क्या करना है, अगर आपने कभी कोई स्टॉप लॉस यूज कर लिया तो आपने कभी उसको रिमूव नहीं करना और कभी भी उसमें ज्यादा फंड ऐड नहीं करना कि मेरी ट्रेड अभी स्टॉप लॉस हिट होने वाला है तो मैं इसमें और फंड ऐड करके इसको इंक्रीज करता जाऊं, ऐसा नहीं करना। अगर आपने एक ट्रेड ली है उसका स्टॉप लॉस हिट हो गया है तो कुछ भी नहीं होता, आप नेक्स्ट ट्रेड पर मूव करें, उस ट्रेड को भूल जाएं, कहें ठीक है वो मैंने ट्रेड लिया था वो लॉस में चली गई, वो लॉस में स्टॉप लॉस हिट हो गया, अब मैं एक न्यू ट्रेड का सेटअप बना रहा हूँ, अब उस ट्रेड पर मैं जाकर ट्रेड लूंगा और वहां पर मेरा वो लॉस भी रिकवर हो जाएगा। ठीक है, दूसरी यहाँ पर जो रीजन होता है वो होता है इनके कोई नॉन कंडक्टिंग टेक्निकल एनालिसिस, इनको कोई टेक्निकल एनालिसिस का कुछ भी नहीं पता होता। ठीक है, टेक्निकल एनालिसिस क्या होते हैं कुछ भी नहीं पता, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होते हैं कुछ भी नहीं पता, ट्रेडिंग लाइंस क्या होती हैं कुछ भी नहीं पता, टेक्निकल एनालाइज इनको कुछ भी नहीं पता होता। इनको बस पता होता है तो एक रेड लाइंस का एक ग्रीन लाइंस का, बस ग्रीन एक लाइन ऊपर गई हमने ट्रेड ले ली, थोड़ी सी रेड लाइन वहां पर क्रिएट हुई हमने उसको सेल कर दिया, अगेन रेड लाइंस हमने शॉर्ट की पोजीशंस ओपन कर दी, शॉर्ट की पोजीशंस ओपन करते हुए थोड़ी सी ग्रीन हुई हमने शॉर्ट की भी क्लोज कर दी। क्या होगा इससे, हम लॉस पे लॉस लॉस पे लॉस करते जाएंगे। जहां पर हमने हजार डॉलर से स्टार्टअप लिया था यहाँ पर वो स्टार हजार डॉलर्स वहां से लॉस होता होता अब यहाँ पर आपके पास बच जाएगा ओनली वन हंड्रेड डॉलर्स। ठीक है, जब हंड्रेड डॉलर्स बचेगा उस टाइम ये न्यू ट्रेडर्स जो खुद को पहले मास्टर समझ रहे थे without technical analyse without risk management, अब किसी मेंटोर्स के पास जाएंगे, किसी सीखने वाले के पास जाएंगे, यार मुझे सिखा दो, मेरे पास हंड्रेड डॉलर्स बचा है, मैंने एक हज़ार डॉलर डिपॉजिट किया था, एक हज़ार डॉलर्स मैंने लॉस कर दिया है। भाई जब लॉस किया है तब जब आपने इन्वेस्ट, मैं तो आपको एक रेकमेंड करूंगा कि आपने कभी भी डिपॉजिट नहीं करना। अगर आप न्यूबीज मुझे सुन रहे हैं जिनको आज बेसिक आज अभी मतलब जिन्होंने अभी तक क्रिप्टो में इन्वेस्ट नहीं किया या स्टॉक में कहीं भी इन्वेस्ट नहीं किया, मैं आपको पहले यही बोलूंगा कि आपने कभी भी डिपॉजिट नहीं करना। क्या करना है, सबसे पहले आपने तीन चार चीज़ें वो सीखनी है, टेक्निकल एनालाइज सीखनी है, रिस्क मैनेजमेंट सीखनी है, फंडामेंटल एनालाइज सीखनी है, मार्केट को समझना है पहले कि मार्केट है क्या, मार्केट को कौन चला रहे हैं, मार्केट में किन चीज़ों को हमने देखना होता है, किन चीज़ों पर हमें ध्यान रखना होता है कि हम यहाँ पर ट्रेड किस तरह से ले पाएंगे, किन पॉइंट्स को हमने मद्देनजर रखना होता है। ठीक है, ये चीज़ें आपको फॉलो करनी है। थर्ड पॉइंट है वो जो है वो ट्रेंड के अगेंस्ट चलते हैं। मतलब अगर let's suppose यहाँ से प्राइस ऊपर जा रही है, ट्रेंड ऊपर जा रहा है, ठीक है, ट्रेंड ऊपर जा रहा है, वो वहां से शॉर्ट की पोजीशंस क्रिएट कर देंगे। उसने क्या किया, उसने तो ऊपर ही जाना है, ट्रेंड विकास ऊपर का है तो उसने ऊपर ही जाना है। अब वहां पर वो शॉर्ट की पोजीशंस ले लेगा, ठीक है। शॉर्ट की पोजीशंस वो खुद को एक महर समझेगा, यार अगर मैंने यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशन ली है तो मार्केट को यहाँ से नीचे आना चाहिए। क्यों आना चाहिए भाई? आप किस तरह से ट्रिलियन ऑफ मार्केट के साथ मतलब फाइट कर सकते हैं, आप किस तरह से ट्रिलियन ऑफ मार्केट के अगेंस्ट जा सकते हैं। एक तरफ ट्रिलियंस ऑफ डॉलर हैं, एक तरफ आपके पास हंड्रेड या वन थाउजेंड डॉलर है, आप किस तरह से उसको मतलब चेस करेंगे? उसके साथ आपका कंपेयर ही नहीं है, आप उसके साथ कुछ आपका मुकाबला भी नहीं है, आप उसको कुछ भी नहीं कर सकते। ट्रिलियन ऑफ मार्केट उसमें पड़ा है, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स पड़ा है, व्हील्स बैठे हैं। तो आप अगर अप ट्रेंड चल रहा है तो आपको लॉन्ग की पोजीशंस में जाना है, अगर आप वहां पर डाउन ट्रेंड चल रहा है तो आपको शॉर्ट की पोजीशंस में जाना है। पहले आपको फाइंड करना है कि ट्रेंड्स कौन सा चल रहा है, ठीक है, अप ट्रेंड चल रहा है, डाउन ट्रेंड चल रहा है मार्केट का, तब जाकर आपको ट्रेड लेना है। ऐसे ही नहीं किसी ट्रेड में घुस जाना कि किसी ने बोल दिया कि यार हमें लॉन्ग करना है, शॉर्ट करना है, तो आप उसमें घुस गए। ये सब आपका पैसा, तो आपको इसकी केयर करनी होगी। फोर एंड इम्पोर्टेंट पार्ट कि उनके पास सब्र नहीं होता, ठीक है, वो सब्र नहीं करते। वो मतलब अगर ट्रेड ले लिया है, अभी हमने ट्रेड ओपन किया है, ठीक है, यहाँ पर let's suppose हमने ओपन किया है लॉन्ग की पोजीशन, ये अभी थोड़ा सा नीचे दो परसेंट या तीन परसेंट ट्रेड लॉस में आई है। उसने क्या किया, वहां पर अभी चीखने लग जाएगा, रोने लग जाएगा, यार मुझे दो से तीन परसेंट लॉस हो रहा है, मुझे दो डॉलर्स का लॉस हो रहा है, मुझे तीन डॉलर्स का लॉस हो रहा है। मैं वो क्या करेगा, यही उसके पास सब्र तो है नहीं, वो यहीं पर ट्रेड को क्लोज कर देगा। कुछ ही देर बाद क्या होगा, ट्रेड अगेन ऊपर जाएगी, वो अगेन ऊपर ट्रेड ले लेगा अगेन, फिर ऐसा फिर सेल करते करते वो सारा दिन ये लॉस ही करेगा, क्योंकि उसके पास सब्र नहीं है, ठीक है। क्रिप्टो में आपको सब्र चाहिए, क्रिप्टो में आपको तब तक लॉस नहीं होता जब तक आप सेल का बटन नहीं दबाते, ठीक है। जैसे आपने सेल का बटन दबाया लॉस में या प्रॉफिट में, तब ही आपको लॉस एंड प्रॉफिट होगा, उससे पहले आपको लॉस प्रॉफिट नहीं हो सकता। सो आपको यही केयर करना है कि मैंने सब्र करना है, मुझे सब्र से काम लेना है। क्रिप्टो सब्र का नाम है, ठीक है। इसमें आपको टेक्निकल एनालाइज भी आना चाहिए और आपको अपने पेशेंस पे ग्रिप होनी चाहिए कि आप उस पर किस तरह से मतलब आप सब्र कर सकते हैं, कितनी देर आप सब्र कर सकते हैं, ठीक है, कितनी देर आप ट्रेड को होल्ड कर सकते हैं। अगर आपने कोई ट्रेड लिया है तो उसको आप एक ज़हन में रखें कि मैंने इसको होल्ड करना है कब तक, जब तक या मेरे टारगेट्स नहीं हिट होते या मेरे स्टॉप लॉस नहीं हिट होता, ठीक है। अगर आपने स्टॉप लॉस एंड टारगेट्स आपको मिले हैं या आपने क्रिएट किए हैं खुद से, आपने ट्रेड सेटअप बनाया है, तो आप अपने टारगेट सेट करें और उसके साथ स्टॉप लॉस लगाकर ट्रेड को एवं छोड़ दें, ठीक है। अब जो भी पहले हिट हो गया वेल एंड गुड, नहीं तो आप नेक्स्ट ट्रेड पर मूव करेंगे।
और फाइव यहाँ पर जो फाइव नंबर पर हमारे पास जो आता है वो है not doing homework और रिसर्च। न्यू ट्रेडर्स कभी भी होमवर्क या रिसर्च नहीं करता। वो कहता है कि कोई इंस्टा वाला ट्रेडर्स या टेलीग्राम वाला ट्रेडर्स ही मुझे बताएगा कि मैंने कौन सा क्वींस बाय करना है, मैंने किस क्वींस में लॉन्ग शॉर्ट करना है, वो करूँगा, लेकिन मैंने खुद से कभी कुछ रिसर्च नहीं करनी, क्योंकि वो बंदा बीच पर बैठकर ट्रेड कर रहा है, वो बंदा दस पंद्रह एल सी डीज के सामने बैठकर ट्रेड कर रहा है, बीच पर बैठा है, कहीं मतलब वो बैठा है जहाज़ में बैठा है, कहीं बैठा है, तो मैं उसको फॉलो करूँगा, ठीक है। मैं खुद से क्या ट्रेड करूँगा, खुद से क्या रिसर्च करूँगा, ठीक है, वो कभी रिसर्च नहीं करता। सिक्स जो होता है वो होता है एवरेजिंग ऑन लूजिंग पोजीशंस, जो सबसे पहले आपके साथ में शेयर किया कि आपको अगर लॉस हो रहा है, let's suppose hundred dollar loss हो रहा है, ठीक है, हंड्रेड डॉलर लॉस हो रहा है, आप इस लॉस को एवरेज करने के लिए हंड्रेड डॉलर्स और ऐड कर देंगे। अब दो सौ डॉलर्स नीचे आने के बाद लॉस होने लग जाएगा, then आप दो सौ डॉलर्स को एवरेज करने के लिए अगेन वहां पर कुछ और हंड्रेड डॉलर्स ऐड करेंगे। इस तरह ऐड करते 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 जहां पर आपको एक हंड्रेड डॉलर्स का लॉस होना था, वहां पर आज अब आपको फाइव हंड्रेड या वन थाउजेंड डॉलर्स का लॉस होगा। ये होता है आपको मतलब एक स्ट्रैटेजी ना पता होने का नुकसान, ठीक है। इन चीज़ों पर अगर आप ग्रिप हासिल कर लेते हो इन सिक्स पॉइंट पर, तो आप कभी भी क्रिप्टो में लॉस नहीं करेंगे, ये गारंटेड है, ठीक है। अगर आपके पास ये सिक्स चीज़ें हैं और इन पर आप वर्क करते हैं और ग्रिप्स हासिल कर लेते हैं तो आप कभी क्रिप्टो में मार नहीं खा सकते। क्रिप्टो में फिर आप पैसा ही कमाएंगे जितनी देर ही आप यहाँ पर रहेंगे। लेकिन ऐसे ही आकर आपने ट्रेड कर देना कि आपको कुछ पता भी नहीं है और आप ऐसे ही आकर क्रिप्टो में ट्रेड करना स्टार्ट कर दोगे, किसी को फॉलो करने लग जाओगे या किसी की बातों में आने के बाद कि यार क्रिप्टो में बहुत पैसा है, तुमने अभी तक क्रिप्टो में इन्वेस्ट क्यों नहीं किया। आप अगर एक आज हज़ार डॉलर लगाओगे तो कल आपको पाँच सौ डॉलर्स मिलेगा या one hundred dollar one thousand dollars मिलेगा। ये सब फेक होते हैं, ठीक है, ऐसा कोई सीन नहीं होता। आप पहले कुछ दिन आएँ क्रिप्टो में, इसको समझें कि व्हील्स क्या होते हैं, व्हील्स किस तरह से न्यू बीज के साथ खेलते हैं, किस तरह से वो न्यू बीज से पैसा लेते हैं। तो ये सब चीज़ें आप जब समझेंगे तब आपको पता चलेगा कि ट्रेडिंग इतना आसान नहीं है। यहाँ पर एक डॉक्टर्स बनने के लिए हम चार से पाँच साल लोग मतलब मेहनत करते हैं, वहाँ पर अगर आप एक साल ट्रेडिंग सीखने में या ट्रेडिंग एक्सपीरियंस गेन करने में, इस पर सर्च करने में अगर आप टाइम स्पेंड करेंगे तो आप वहाँ पर जो दस साल लगाकर डॉक्टर बना बैठा होगा, आप उससे डबल से ट्रिपल पैसे कमा सकते हैं एक मंथ में, ठीक है, ये गारंटेड है। अगर आप एक साल अच्छे से क्रिप्टो या स्टॉक मार्केट कहीं भी लगा लेते हैं, अपने उसको सीख लेते हैं अच्छे से। ट्रेडिंग में बहुत पैसा है लेकिन सीखने से है, जब आप सीखेंगे तब ही आप कमा पाएंगे, लेकिन विदाउट सीखे तो ऐसे ही होगा कि आपका पैसा किसी और के पास जा रहा है, ट्रेडर्स आपसे पैसा छीनेंगे फिर, ठीक है।
आप अगर सीख कर आएंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। ये कुछ कंसेप्ट थे, कुछ बातें थी जो न्यूबीज़ को बतानी थी कि आप किस तरह से क्रिप्टो में पैसा लॉस करते हैं, किस तरह से आप इसको सेव कर सकते हैं, किस तरह से आप लॉस से बच सकते हैं। अगर आप इन सिक्स पॉइंट्स को फॉलो करते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं, अगर आप इन सिक्स पॉइंट पर काम करते हैं, इन पर अपनी ग्रिप हासिल कर लेते हैं, तो आप क्रिप्टो में कभी लॉस नहीं करेंगे, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें। इसके रिलेटिव अगर आपके साथ कोई और पॉइंट है कि आपको लगता है कि मैंने कुछ मिस कर दिया है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो उस पर बना देंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें। और सेकेंडली अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया तो उसको भी ज्वाइन कर लें, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह।